Hello students, welcome back. तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है TYPES OF EGGS। तो TYPES OF EGGS भी जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये शॉर्ट में भी पूछा जा सकता है और लॉन्ग में भी पूछा जा सकता है। तो टाइप्स पढ़ने से पहले हम थोड़ा सा एक इंट्रोडक्टरी पार्ट पढ़ लेते हैं एग्स का। तो एग्स क्या होते हैं? Generally they are spherical in shape, और जो इंसेक्ट्स के जो एग होते हैं वो इलोंगेटेड होते हैं, सिलेंड्रिकल होते हैं, और कुछ फिशेज और जो बर्ड्स होते हैं वहाँ पे भी क्या होता है, ओवल शेप के होते हैं एग्स। ठीक है, जो एग्स होते हैं वो किससे कवर्ड रहते हैं? बाय अ प्लाज्मा मेम्ब्रेन। और वो कौन सिक्रीट करता है? जो एग साइटोप्लाज्म होता है, यानी कि जो ऊप्लाज्म होता है वो सिक्रीट करता है। अब क्या है कि एग का जो साइटोप्लाज्म होता है उसमें योक होता है, पिगमेंट्स होते हैं डिफरेंट, और कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स होते हैं। साइटोप्लाज्म जो है वो एक नॉट होमोजीनियस मास होता है। होमोजीनियस का मतलब होता है कि वो मास जिसकी हर पॉइंट पे जो फिजिकल प्रॉपर्टीज हैं वो सेम होंगी, चाहे हम कोई भी पॉइंट ले लें, बट हम कह रहे हैं कि ये not, it is not homogeneous mass. इसका मतलब इसकी जो प्रॉपर्टीज हैं वो हर पॉइंट पे क्या होंगी, डिफरेंट होंगी, सेम नहीं होंगी physical properties. And its substances are not equally distributed. जो भी उसमें साइटोप्लाज्म में आपका सब्सटेंसेस है, जैसे पिगमेंट्स हो गया, आपके ग्रेन्यूल्स हो गए, तो वो जो है इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है। अब क्या है कि एग में हम कंपोनेंट्स पढ़ लेते हैं। सबसे पहले शेल और सेल मेम्ब्रेन है जो 10% फॉर्म करती है एग का। शेल देखते हैं हम, आउटर कवरिंग जो होती है हार्ड सी, उसके अंदर भी एक बिल्कुल थिन एक मेम्ब्रेन होती है। अगर आपने कभी देखा होगा एग बहुत अच्छी तरीके से, तो ये 10% बनाता है एग का। उसके बाद एल्ब्यूमिन और योक दो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट्स हैं। एल्ब्यूमिन जो व्हाइट पार्ट हम देखते हैं हमेशा एग में, तो वो 60% है हमारा। योक जो है येलो पार्ट होता है वो 30% होता है। ठीक है, तो ये एक पूरा कंपोजिशन है। तो उसके बाद एक बेसिक एक मैंने डायग्राम बनाया है यहाँ पे आपका एग का, जैसे ये एयर सेल्स हो गए। अब एल्ब्यूमिन में भी क्या होता है, थिक एल्ब्यूमिन हो गया आपका, थिन एल्ब्यूमिन, तो अलग-अलग पार्ट्स है। चिलेजा हो गया, यहाँ पर भी चिलेजा है। तो ये क्या है, एक तरीके से हम कह सकते हैं एग के कंपोनेंट्स हैं। तो ये एक बेसिक एग का डायग्राम है। अब क्या है कि जो फर्टिलाइज्ड एग होता है उसमें योक क्या करता है, योक येलो कलर का पार्ट होता है, वो क्या करता है, जो ग्रोइंग एम्ब्रियो है, जो डेवलपिंग एम्ब्रियो है, उसे न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है। ठीक है, और जो एल्ब्यूमिन होता है वो क्या करता है, जो भी वाटर नेसेसरी होता है एम्ब्रियो के डेवलपमेंट के लिए वो उसे प्रोवाइड करता है। ठीक है, अब हम मेन जो बात है हमारी जो इंपॉर्टेंट है वो है योक। योक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, ये बहुत ही न्यूट्रिटिव सब्सटेंस होता है जिसमें फैट्स और प्रोटीन्स होते हैं।
जो किसके अंदर बनते हैं, that are produce within the egg cell, egg cell के अंदर बनेगा। जो अमाउंट होता है योक का, it tends to obstruct the cleavage and affects the cleavage pattern of developing embryos. अब क्या होता है, हमने पढ़ा है कि क्लीवेज एक प्रोसेस होता है, ठीक है, जो एम्ब्रियो में होता है। तो क्या है कि जो योक का जो अमाउंट है ज्यादा है या कम है या मॉडरेट अमाउंट में वो है, तो जो योक की जो कंसंट्रेशन होती है वो एक तरीके से क्या करती है, जो क्लीवेज के अलग-अलग पैटर्न्स होते हैं तो क्लीवेज के पैटर्न्स को डिफाइन करते हैं कि हाँ कौन सा पैटर्न जो है क्लीवेज का वो यहाँ पे है, किस पैटर्न से जो है क्लीवेज की प्रोसेस हो रही है। तो क्या है कि जो योक है, योक का जो है बहुत ही एक इंपॉर्टेंट रोल रहता है एक एग में। अगर जब क्लीवेज होती है तो उस क्लीवेज के पैटर्न को वो इफेक्ट करता है, ठीक है। तो यहाँ पे योक का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। अब दो टर्म्स आते हैं यहाँ पे, एक तो प्लैंक्टोट्रॉफिक लार्वे और एक आते हैं लेसिथोट्रॉफिक लार्वे। तो प्लैंक्टोट्रॉफिक लार्वे वो लार्वे होते हैं जो उन एग से बनते हैं जिसमें लेस अमाउंट में योक होगा, और लेसिथोट्रॉफिक लार्वे उन एग से बनते हैं जिनमें लार्ज अमाउंट में, जिसमें हैवी अमाउंट का योक प्रेजेंट होगा। तो अब हम क्लासिफिकेशन पढ़ लेते हैं। जनरली जो एग्स है उनको हम दो क्राइटेरिया के बेसिस पे क्लासिफाई करते हैं, ठीक है। पहला क्राइटेरिया है कि कितना अमाउंट में योक प्रेजेंट है इन साइटोप्लाज्म। दूसरा मतलब एक एग में कितने अमाउंट में योक है, उस क्राइटेरिया पे हम क्लासिफाई करते हैं एग्स को। दूसरा कि योक का डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, वो कहाँ पे, उसकी पोजीशन कहाँ पे है, वो सेंटर में है या वो पोल्स में है। एग्स के type on the basis of two criterias, एक तो अमाउंट ऑफ योक और दूसरा location of yolk within cell. तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे types of eggs on the based on amount of yolk. तो अगर हम योक के अमाउंट के बेसिस पे कहें, थ्री टाइप के एग्स होते हैं आपके। पहला एग होता है आपका माइक्रोलेसिथल एग, मीजोलेसिथल एग्स और मैक्रोलेसिथल एग्स। तो माइक्रोलेसिथल एग्स क्या होते हैं? माइक्रो मतलब होता है स्मॉल, बहुत कम, ठीक है। तो उन एग्स में जिनमें बहुत स्मॉल अमाउंट में योक होगा उनको हम माइक्रोलेसिथल एग्स कहेंगे। एग्स जो होते हैं ये बहुत स्मॉल साइज के होते हैं, इनमें बहुत कम योक प्रेजेंट होता है तो इसलिए इनका साइज भी छोटा होता है। एग्जाम्पल जैसे कि generally they are found in hydra, sea urchins, तो उनमें आपको माइक्रोलेसिथल जो एग्स है वो देखने को मिल जाएँगे। दूसरा आता है मीजोलेसिथल एग्स। तो इन एग्स में क्या होता है, मॉडरेट अमाउंट में योक प्रेजेंट होगा। मॉडरेट मतलब ना ही ज्यादा और ना ही कम, ठीक है, एक मिडल जो है एक मॉडरेट अमाउंट में योक प्रेजेंट होगा। और जनरली एनिलिड्स जो वॉर्म्स हैं, कुछ सर्टेन मॉलस्कस हैं, लंग फिशेज है, तो उनमें मीजोलेसिथल एग्स जो होते हैं प्रेजेंट होते हैं। उसके बाद हम पढ़ेंगे मैक्रोलेसिथल एग्स। तो मैक्रो मतलब क्या होता है? लार्ज। तो वो एग्स जिनमें लार्ज अमाउंट में योक प्रेजेंट होगा उनको हम मैक्रोलेसिथल एग्स कहेंगे। जनरली ये सिफेलोपॉड्स और कुछ फिशेज और कुछ बर्ड्स में मिलते हैं एक्सेट्रा। बहुत से दूसरे भी ऑर्गेनिजम्स हैं जिसमें मैक्रोलेसिथल एग्स जो हैं वो प्रेजेंट होते हैं। दूसरा जो हम अब पढ़ते हैं, जिस क्राइटेरिया के बेसिस पे हमने क्लासिफिकेशन किया है एग्स का, वो है based on the location of yolk within the cell की योक की लोकेशन क्या है, वो सेंटर पे प्रेजेंट है, वो पोल्स पे प्रेजेंट है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो थ्री टाइप के होते हैं eggs on the basis of the location: isolecithal eggs, telolecithal eggs and centrolecithal eggs. सबसे पहले हम पढ़ेंगे आइसोलेसिथल एग्स। तो माइक्रोलेसिथल एग्स जो होते हैं उसमें बहुत ही स्मॉल अमाउंट में योक प्रेजेंट होता है। तो उनमें क्या होता है कि जो योक प्रेजेंट होता है वो स्कैटर्ड रहता है पूरे साइटोप्लाज्म में, ठीक है। जो एग का साइटोप्लाज्म है उसमें वो स्कैटर्ड रहेगा और इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड रहता है, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड रहता है, ठीक है। एग्जाम्पल जैसे एसिडियंस हो गया, इकाइनोडर्म्स हो गए, तो उनमें जो है आइसोलेसिथल एग्स मिलते हैं। दूसरा आता है टीलोलेसिथल एग्स। तो जब क्या होता है कि जो मीसोलेसिथल एग्स और जो मैक्रोलेसिथल एग्स होते हैं, यानी कि जिनमें मॉडरेट अमाउंट में योक होगा और जिनमें बहुत ज्यादा अमाउंट में योक होता है, उसमें क्या होता है कि योक जनरली पोल्स में कंसंट्रेटेड रहता है, पोल्स में कंसंट्रेटेड रहता है, ठीक है। और दो पोल्स होते हैं एग के, एक तो होता है वेजिटल पोल और दूसरा होता है एनिमल पोल। तो जब क्या होगा कि जो वेजिटल पोल है, जब वेजिटल पोल पे एग के आपका साइटोप्लाज्म में क्या होगा, जब वेजिटल पोल में योक प्रेजेंट होगा, जो मीजोलेसिथियल और जो मैक्रोलेसिथियल एग्स हैं, जब उनमें उनके पोल में, वो भी वेजिटल पोल में जब योक प्रेजेंट होगा तो उन एग्स को हम बोलेंगे टीलोलेसिथल एग्स। योक जो है वो ग्रेविटी की वजह से क्या हो जाते हैं, पोल्स पे जो है लोकेट हो जाते हैं, ठीक है। जैसे दो पोल्स होते हैं, एक तो वेजिटल पोल होता है, एक एनिमल पोल होता है। वेजिटल पोल जो होता है वहां पे योक की कंसंट्रेशन बहुत ज्यादा होती है, ठीक है, वहां पे ज्यादा अमाउंट में योक कंसंट्रेटेड होता है। एनिमल पोल जो होता है वहां पे क्या है कि योक की कंसंट्रेशन कम होती है, कंसंट्रेशन जो है वो कम होगी और वहां पे न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है। तो आपको ये चीज याद रखनी है कि वेजिटल पोल में बहुत ज्यादा अमाउंट में योक कंसंट्रेटेड रहेगा और एनिमल पोल में क्या होगा, योक कम अमाउंट में प्रेजेंट रहेगा, कंसंट्रेटेड होगा और वहां पे साथ ही साथ न्यूक्लियस भी जो है वो भी सिचुएटेड होगा।
अब एम्फीबियंस में क्या होता है कि टीलोलेसिथियल एग्स जो है वो बहुत ज़्यादा जो है मॉडरेटली टीलोलेसिथियल हो सकते हैं और फिशेस या कुछ रेप्टाइल्स बर्ड्स हो गए उसमें हाईली टीलोलेसिथियल हो सकते हैं, यानी कि जो हमारे पोल्स है वहाँ पे कंसंट्रेटेड हो सकते हैं। देखिए यहाँ पे डायग्राम है, इसको आप समझ लीजिए। जो टॉप में है ऊपर ये वाला एनिमल पोल होता है, ये वाला आपका वेजिटल पोल होता है, यहाँ पे योक है। हमें पता है कि वेजिटल पोल पोल जो है, सॉरी ये आपका पोल होगा यहाँ पे, सॉरी, तो वेजिटल पोल पे क्या होता है, सिर्फ योक कंसंट्रेटेड रहेगा और योक यहाँ पे प्रेजेंट है। लेकिन अगर हम एनिमल पोल की बात करते हैं, वहाँ पे हमने पढ़ा है कि योक भी प्रेजेंट होता है और न्यूक्लियस भी प्रेजेंट होता है। तो यहाँ पे ऊपर को इस तरफ को यहाँ पे आपका योक भी है और न्यूक्लियस भी प्रेजेंट है, ठीक है, ये चीज है। उसके बाद जो थर्ड आता है वो है सेंट्रोलेसिथल एग्स। सेंट्रो मतलब सेंटर, तो जिन एग्स में जो योक है वो सेंटर पे प्रेजेंट होता है, वो सेंटर पे एग्रीगेटेड रहता है, उनको हम सेंट्रोलेसिथल एग्स बोलते हैं। The active cytoplasm remain in the peripheral layer around the yolk. Yolk के अराउंड जो पेरिफेरल लेयर होती है वहाँ पे आपका एक्टिव साइटोप्लाज्म होगा। ये कुछ हाइड्रोजोआ और कुछ इंसेक्ट्स होते हैं उसमें आपको सेंट्रोलेसिथल एग्स जो है वो मिल जाते हैं। देखिए ये है सेंट्रोलेसिथल एग का डायग्राम, ये आपका पूरा एग है, यहाँ पे बीच में आपका योक है और न्यूक्लियस प्रेजेंट है। सेंटर पे पूरा जो योक है वो एग्रीगेट हो चुका है, सेंटर पे प्रेजेंट है, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे पोलरिटी ऑफ एग्स। तो एग्स में जो पोलरिटी होती है, जितने भी टाइप के एग्स होते हैं उनके पास क्या होती है, पोलरिटी होती है, बट जो टीलोलेसिथियल एग्स हैं उसमें पोलरिटी बहुत ज्यादा होती है। पोलरिटी का मतलब होता है कि जब दो पोल्स होंगे आपके, पोलरिटी जब दो पोल्स होंगे आपके, वेजिटल पोल और एनिमल पोल होंगे, ठीक है, और वहाँ पे अलग-अलग आपके कंपोनेंट्स होंगे, कंपोजिशन होंगे। तो क्या है कि दो पोल्स मतलब क्या होंगे, डेजिग्नेटेड, ठीक है, अपने दो पोल होंगे और अपना अपना उनका जो है कंसंट्रेशन होगा। कहीं पे जैसे कि एक पोल पे आपका न्यूक्लियस और योक होगा, दूसरे पोल पे आपका सिर्फ योक होगा। तो ये चीजें हैं। एनिमल वेजिटल एक्सिस, ये एक टर्म है, बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है। An imaginary line which passes through the centre of animal pole to that of the vegetal pole. Animal pole हमारा टॉप में होता है, यहाँ पे मैं आपको डायग्राम दिखा देती हूँ। जैसे ये है, ये आपका एनिमल पोल है, ये आपका वेजिटल पोल है। तो इसके एक्सिस से जो ये बीच से, दोनों एक पोल के बीच से जब एक इमेजिनरी लाइन पास हो रही है दूसरे पोल पे, तो वो जो ये इमेजिनरी लाइन है ना, इसको हम क्या बोलते हैं, एनिमल वेजिटल एक्सिस बोलते हैं। ये एक इमेजिनरी लाइन है जो कहाँ से पास होती है, through the centre of animal pole to that of the vegetal pole, ठीक है, ये चीज है। और इस एक्सिस को हम पोलर एक्सिस भी कहते हैं। दो पोल्स के बीच में जो एक इमेजिनरी लाइन है। तो एनिमल पोल में क्या होगा? The cytoplasm appear to be more active. Animal pole में जो साइटोप्लाज्म है वो ज्यादा एक्टिव होता है और वहाँ पे न्यूक्लियस भी प्रेजेंट होता है और यहाँ पे मायोटिक डिवीजन जो है वो होगा एनिमल पोल पे। ये एनिमल पोल के कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स है, ये आपको पता होना चाहिए। वेजिटल पोल जो है यहाँ पे साइटोप्लाज्म लेस एक्टिव होता है, ठीक है, लेस एक्टिव होगा और contain most of the yolk. हमको पता है कि एनिमल पोल पे योक की कंसंट्रेशन कम रहती है और वेजिटल पोल पे योक की कंसंट्रेशन ज्यादा रहेगी। उसके बाद क्या है कि एनिमल पोल जो है, मतलब कि जो ये वाला पोल है, ये एनिमल पोल जो है, ये वाला पोल जो है, इससे क्या होगा, फर्दर हेड बनेगा एनिमल का, या जो भी ऑर्गेनिज्म है उसका हेड बनेगा एनिमल पोल पे जो भी प्रेजेंट होगा, फ्यूचर में हेड बनेगा। और जो वेजिटल पोल है यहाँ पे क्या होगा कि जो एनिमल है वेजिटल पोल से उसका पोस्टीरियर जो पार्ट है, पोस्टीरियर पार्ट बनेगा, पोस्टीरियर रीजन बनेगा एनिमल का, ठीक है। तो ये है आज का टॉपिक और इसको आप अच्छे से देखिए, समझिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स को अगर आपको लगता है कि ये वीडियो हेल्पफुल है। Thank you.